हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद और आप देख रहे हो floor plan hub channel. So welcome back to tutorial of 16 feet by 48 feet Revit complete house design project. So जैसा कि आप करंटली स्क्रीन पर देख पा रहे हो, हमने लास्ट ट्यूटोरियल यानी ट्यूटोरियल नंबर टू में ये जो कंप्लीट पार्ट आप देख रहे हो, इतना पार्ट हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया था। सो, आज के वीडियो में हमें यहाँ पे जो हमारा गेट का डिज़ाइन है वो हम यहाँ पे क्रिएट करने वाले हैं। तो चलिए अपने ट्यूटोरियल वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। So first of all side में अगर हम यहाँ पे देखेंगे, सो एज सच हमारे पास यहाँ पे एक 4.5 इंचेस की वॉल है। सो, एक प्रॉपर सपोर्ट देने के लिए मैं सिंपली यहाँ पे आता हूँ लेवल वन पे and let me close this, and यहाँ से मैं सिंपली एक कॉलम क्रिएट करूँगा। So column architecture, so nine by twelve, and मैं इसको ये जो सेम आगे वाला पार्ट है इसके रेफरेंस में अलाइन कर लूँगा, समथिंग लाइक this, and इसके अलाइनमेंट में ये पार्ट, ठीक है। सो ये कॉलम इस तरह से हमारे पास आ जाएगा, लेकिन इसकी जो हाइट है यहाँ पे ये कंप्लीट ऊपर तक गई है, मुझे इतनी हाइट नहीं रखनी है इसकी, और इसकी हाइट मैं up to level three only set करूँगा, समथिंग लाइक this, ठीक है। बाकी बाद में मटेरियल हम सेम इसका चेंज कर देंगे, सो हमारी जो प्रॉपर यहाँ पे जो ओवरलैपिंग्स वगैरह हमें दिख रही है वो सारी चीज़ें प्रॉपर सही हो जाएंगी। बाकी आप अगर चाहते हो so go to south elevation and इस पॉइंट से इसकी डिस्टेंस वन फीट थ्री इंचेस है, सो सेलेक्ट करके इसको top offset one feet three inches में नीचे भी इसको कर सकता हूँ, something like this. Okay, now go to front view, go to component, यहाँ से हम आएंगे मॉडल इन प्लेस पे, देन यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ डोर एंड ओके, एंड यहाँ पे मैं जो डिज़ाइन करने वाला हूँ that is your gate. Okay, then यहाँ से मैं सिंपली यहाँ से लूँगा एक्सट्रूजन कमांड, देन यहाँ से पिक या सेट प्लेन ऑप्शन, देन यहाँ से पिक अप प्लेन, ओके, और फ्रंट में ही वाली फेस को मैं सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। देन ऐसे मैं रेक्टेंगल टूल लूँगा एंड रेक्टेंगल टूल लेने के बाद मैं एक कॉर्नर पॉइंट से एक दूसरे कॉर्नर पॉइंट तक एक रेक्टेंगल क्रिएट करूँगा, जिसकी हाइट मैं यहाँ पे सिक्स फीट सेट करूँगा, यानी कि जो हमारा गेट की हाइट होगी वो सिक्स फीट हम यहाँ पे रख के चलेंगे, ठीक है। देन नेक्स्ट यहाँ से अगेन मैं एक रेक्टेंगल क्रिएट करता हूँ और let us take a line. Visual style को मैं यहाँ पे हिडन लाइन लगा देता हूँ, जिससे कि जो हमारी वर्केबिलिटी रहे वो थोड़ी सी ईजी हो जाए।
लाइन टूल लेकर मैं सिंपल मिड से एक लाइन क्रिएट कर लूँगा, something like this. Rectangle tool लेके मैं यहाँ पे टू इंचेस का ऑफसेट यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, स्पेस बार से अंदर की तरफ डायरेक्शन देंगे और इस कॉर्नर पॉइंट पे आके क्लिक कर दूंगा। सिमिलरली इस पॉइंट से भी इस पॉइंट तक मैं क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। Then next यहाँ से मैं ऑफसेट टूल लेता हूँ and point two five inches का मैं ऑफसेट, कॉपी पे टिक, इस तरफ ऑफसेट और इस तरफ ऑफसेट करके सेंटर लाइन को मैं डिलीट, और यहाँ से स्प्लिट एलिमेंट लेके ये एलिमेंट को मैंने स्प्लिट किया और ट्रिम टूल लेकर ये पार्ट ट्रिम कर दिया। तो ये पार्ट आपका अलग हो गया, ये पार्ट अलग हो गया। सिमिलरली नीचे आ जाएंगे और यहाँ पे भी मैं स्प्लिट, इसको स्प्लिट पहले और ट्रिम टूल से इन दोनों को सेलेक्ट करके ये पार्ट ट्रिम आउट कर दूंगा, समथिंग लाइक दिस। ये वाली पार्ट को सेलेक्ट करके इसको मैं टू पॉइंट सिक्स इंचेस सेट करूँगा और इसको भी यहाँ पे टू पॉइंट सिक्स इंचेस, जो इसकी थिकनेस है ये मैंने यहाँ पे इंक्रीज किया है। Simply click on finish. अभी क्या है, ये आगे की तरफ देखो यहाँ पे एक्सट्रूड हो रहा है। सो एक्सट्रूजन स्टार्ट को मैं यहाँ पे माइनस फाइव इंचेस करता हूँ और यहाँ पे इसको माइनस वन इंचेस करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फेस से एक इंचेस ये इस तरह से पीछे चला गया। बेसिकली स्टार्टिंग फेस से ये पीछे तक का माइनस फाइव इंच और स्टार्टिंग से ये पार्ट आपका माइनस वन इंच हमने यहाँ पे क्रिएट किया है, ठीक है। नेक्स्ट अब इसी पार्ट को मैं सेलेक्ट करूंगा और यहाँ से आइसोलेट, ये जो नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा है चश्मे का, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आइसोलेट एलिमेंट पे क्लिक करेंगे। तो ये सिर्फ आपका ये जो गेट है सिर्फ आपको यही विजिबल रहेगा। अब काम करने में आसानी हमें यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी। ना फ्रंट व्यू लगाते हैं। फ्रंट व्यू लगाने के बाद यहाँ से क्रिएट पे आते हैं, again extrusion, set, pick a plane, okay, and same plane को मैं सेलेक्ट करता हूँ। लाइन टूल और let us take rectangle tool from this point to this point, from this point to this point. यहाँ से ये जो डिस्टेंस है मैं इसको वन फिट सेट करूँगा और बीच में जो गैप है इसको मैं यहाँ पे टू इंचेस का रखूँगा। सिमिलरली इस तरफ भी ये गैप यहाँ पे आपका one feet, sorry set this to one feet और ये बीच का गैप आपका टू इंचेस, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। क्लिक ऑन फिनिश, अलाइन और इस फेस के अलाइनमेंट में ये आगे वाला face, perfect. Now front view, create extrusion rectangle from this point to this and यहाँ से यहाँ तक, क्लिक ऑन फिनिश अगेन।
अब इस स्पेसिफिक पार्ट को एक्सट्रूजन स्टार्ट से माइनस वन इंचेस और extrusion end minus three inches. Okay, so इस तरह से ये पार्ट हमारे पास क्रिएट होकर इतना आ गया। नाउ यहाँ से अगेन मैं go to create extrusion set pick a plane, okay, और ये साइड वाले प्लेन को सेलेक्ट करता हूँ मैं, राइट व्यू लगाता हूँ, यहाँ से विजुअल को मैं वायर फ्रेम सेट करूँगा, rectangle tool from this point to this point, और ये डिस्टेंस में यहाँ पे three inches, select copy from this point to this four inches. So copy एक एक करके मैं यहाँ पे इस तरह से इसको कॉपी कर लूँगा। ठीक है, done. Click on finish, front view, यहाँ से लगा लीजिए कंसिस्टेंट कलर और रियलिस्टिक, इसको आगे की तरफ कर लीजिए और इसको सेलेक्ट करके कॉपी, कंस्ट्रेंट पे मेक श्योर that untick कर दीजिएगा, अदरवाइज कॉपी नहीं होगा। इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, perfect. Go to front view again, go to create, extrusion, set, pick a plane, okay, और ये प्लेन में सेट करके एक rectangle tool, offset one inches from this point to this point, और इसको भी मैं यहाँ पे वन इंच का रखूँगा। सेलेक्ट करके copy from this point to this, select करके कॉपी अगेन यहाँ से यहाँ, ठीक है। क्लिक ऑन फिनिश, यहाँ पे मैं इसको three inches approx, go to create again, extrusion again, set again, pick a plane, okay. इस बार मैं टॉप वाला फेस सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से सर्कल, यहाँ से एक सर्कल में क्रिएट कर रहा हूँ थ्री बाय फोर इंचेस का। इसी को मैं कॉपी कर लूँगा इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, click on finish, front view, and इसको मैं नीचे की तरफ इस तरह से ड्रैग कर देता हूँ, ठीक है, एंड फिनिश मॉडल। देन यहाँ से सिंपली अगेन इसी ऑप्शन पे आएंगे नीचे, आइसोलेट पे जाके and reset temporary and hide isolate. जैसे मैं क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो गेट यहाँ पे इस तरीके से आपका आ जाएगा। देन कुछ मॉडल्स और, जैसे यहाँ पे फ्लोर है ऊपर, इसको मैं मॉडिफाई करूँगा। सो इसको सेलेक्ट करके टॉप व्यू पे गया, एडिट बाउंड्री, रेक्टेंगल टूल लेता हूँ, ऑफसेट यहाँ पे वन फिट, इस पॉइंट से स्पेस बार प्रेस करके इस पॉइंट तक अंदर की तरफ, और ये वन फिट रहेगा। इसको सेलेक्ट करके कॉपी, From this point to this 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 और एक एक करके इस तरह से मैंने इसको कॉपी क्रिएट कर लिया। क्लिक ऑन फिनिश, यस, और ये आपके पास इस तरह से कुछ यहाँ पे कट क्रिएट हो गया है। Then next go to level 4 wall and यहाँ से मैं 4.5 इंचेस वॉल सेलेक्ट करूँगा अपनी। अनकनेक्टेड हाइट हम यहाँ पे 3 फिट रखेंगे और इस पॉइंट से हम एक अपनी वॉल क्रिएट करेंगे जो कि आपकी पैरापेट वॉल की तरह काम करेगा। A L for a line and यहाँ मैं इसको 6 inches from this point to this, from here to here, from here to here, ठीक है, ये हो गया। अब ये जो OTS है इसको कवर अप करने के लिए यहाँ पे जो जाल बेचता है उसको क्रिएट करते हैं। So go to component, model in place and यहाँ से मैं रेलिंग ले लेता हूँ इसको। Extrusion set, pick a plane, okay, इस प्लेन को मैं सेट करूँगा। Rectangle command from this point to this और इस पार्ट को सेलेक्ट करके 3 इंचेस और ये सिर्फ 1 इंचेस, इसको सेलेक्ट करके copy from this point to 4, copy यहाँ से 1 बाय 1 इस तरह से copy and click on finish. और ये चीज़ हम इधर की तरफ ड्रैग करके इस तरह से सेट कर लेंगे। Okay done, click on finish model and यहाँ पे काफ़ी हद तक ये क्रिएट हो गया है। Then go to front view, yes it is okay, fine. Next इतना चीज़ें हो गई। सो मॉडल हमारा यहाँ पे मोस्टली तैयार है। कुछ डिज़ाइंस वगैरह यहाँ पे और मैं ऐड अप कर सकता हूँ, ठीक है, लाइक ग्रूव्स और एनी अदर थिंग, वो देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आज के वीडियो में हम यहाँ पे बस इतना ही रखेंगे। बाकी नेक्स्ट मटेरियल एंड कुछ और एक्स्ट्रा डिज़ाइन वो हमें ऐड अप करना है तो वो सारी चीज़ें हम क्रिएट करेंगे। देन उसके बाद मटेरियल एंड रेंडर्स कैसे परफॉर्म करने हैं, ये सारी चीज़ें हम स्टेप बाय स्टेप करेंगे। So thank you so much everyone for watching this video. बाकी मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ट्यूटोरियल वीडियो में। साथ ही में कंप्लीट प्रोजेक्ट फाइल्स आपको डाउनलोड करनी है तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। floor plan प्रैक्टिस के लिए डाउनलोड करना है वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thank you so much, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ट्यूटोरियल वीडियो में। तब तक के लिए tata, bye bye and take care everyone.